है न साहिब बीमारी आए ऐसा फोन टेड़ा करके ऐसा मूँ आखड़ा करके ऐसा कमर लास्का के फोटू लेते साहिब इसको सेलफी बोलते साब मैं खुद उनके पास गया उनको भूला हाइट आए अल्रेडी दो तीन लोग हासा में डूब गया है लेकिन नहीं ऐसा सेलफी साबुद तीन लड़की लोग खड़ेते उसमें से एक लड़की मेर पास आती है और मेर को बोलती ये इस डेमोक्रेसी इस माइ लाइफ नहीं डाहे कारोगी हाँ साहिब जब लाइफ ही नहीं रहेगी तो डेमोक्रेसी का क्या गरोगे कालरा बिटला साहिब जीटू इंटरनाशनल पार्किंग लॉड मदे लार अल्टो मेच जीरो टू वन जीरो वान इट पिछले हफ्ते गलटकी और उसके कुस्ति को माचिया फरारता क्या बात है सर थोड़ा डील होता तो हाथ से निकल जाता टाइमिंग है सर और बॉलिवुड पिक्चर में क्या दिखाते ये पुलिस की एंट्री हामेशा लेट स्वारी साहिट रे बासुन वो गनपती के सल क्या डीट है अब ये 25 तारीक हो सर इस बर थोड़ा जल्दी आ रहा है साहब मेरे आई को लालबाक का दर्शन करने का है मेरे को पुष्टी है तेरा पुष्टिंग उतर हुआ है कि नहीं मैं बोला तू अकेली जा अगली बार देखेंगे राबट गनपती तो तेरे गर हटखा लाते है न आ साहब मिसिस लेके आती है ना हर साहब तीन दिन का गनपती है पिछले साल तो हाइट हो गया था सर तीनो दिन गर जाना ही नहीं मिला काई मनता साहब माग सर मुझे ना बेड का हो है वो वो कहते ना सर फोबिया वो सर भई भई हा को न है कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि बुड़ा है राबत बग ज़रा ओ बबा काई जाला सब ठीक है क्या अंकल दो बच गए खरीजाओं जोपा पूरा देश घूम चुका हूं कोई स्टेट या शहर नहीं बचा जहां मेरे पिता जी का ट्रांसपर नहीं हुआ बस दो चार मिनट लूँगा उम्र का लिहाज करके सुन लिजेगा भारती रेल में टी सी थे मेरे पिता जी और मेरी मां एक हाउसवाइब बीस साल का था जब पिता जी का ट्रांसफर मुंबई में हुआ तब ये बॉंबे था जहां आते ही इस शहर से मुझे मुझे मुहबबत हो गई लाव एट फस साइट पर कई सालों तक मैं ये नहीं समझ पाया कि आखिर वो क्या चीज है इसने मुझे हमेशा के लिए यहां रोक के रखा पिता जी का ट्रांसफर तो दूर की बात यहां तक कि मेरे गाउं की जमीन का बटवारा भी मुझे यहां से हिला नहीं सका फिर मैंने काम समाल लिया धर्बसा लिया बहुत कुछ बदल गया बंबे से यह शहर मुंबई हो गया मैं एक टीचर से रिटाइट टीचर बन गया लेकिन मेरा प्यार नहीं बदला वो कम नहीं हुआ अखिर क्यों और आज 45 साल के बाद मुझे यह बाद समझ आ गई है जब मेरा 12 साल का पोता 6 किलो मीटर साइकिल चला कर शाम के 8 बजे टूशन से घर वापस आया और ठीक 2 घंटे के बाद 10 बजे मेरा 47 साल का बेटा चार घंटे ट्राफिक से जूशते हुए उपर से नीचे भेंगे हुए सही सलामत आफिस से घर पहुंच गया और आदे घंटे पहले रात के देड़ बजे मेरी 20 साल की पोती शॉट्स पहने हुए लोकल ट्रेन से पार्टी मना कर सुरक्षित घर वापस आया इस सपनों के शहर में मिलके रहते लाको ख्वाब इसके खुबसूरती से जलते हैं कोई दाउद तो कोई कसाब पर सुरक्षा की जो शपत ली आपने उसे बखुभी निभाते हैं आप दिवाली में पटाके फोड़े तब या ईट में थोड़े रोजा सब आता है मन में ये सवाल तब मिलता है आराम आपको कब आपके अंगिनत कुर्बानियों का आधर करने में न बचे अलफाज कामते सालस कर गर करे समेथ आप जैसे भीर जवानों पर हमें दिलते है नाव टटे रहे अपने कर्थप्यों पर जो न छोड़े अपने शहर का साथ सेवा से सुरक्षा तक मंबई पुलिस दिन और राद गाली देने वाले तो बहुत हैं आपको पर थैंक यू बोलने वाला कोई नहीं बार में आपको पर तक में जोड़े पर दोल जोड़े डिर यूजी दिलते हैं जो प्रदी दिलते हैं कि शेटे दोलिस दिलते हैं झाल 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 झाल